आप सभी जानते हैं, कल प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में कांग्रेस पार्टी ने एक पत्रकार वार्ता करी, जिसमें कि प्रदेश की कांग्रेस की अध्यक्षा, मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री वहाँ मौजूद थे और एक बयान निकल कर के आया कि पंद्रह सौ रुपये जो महिलाओं को देने हैं हर महीने, उसके ऊपर हम कानून ले आएँगे। सबसे पहले तो कांग्रेस पार्टी को ये जवाब देना चाहिए प्रदेश की माताओं बहनों को कि चुनावों से पहले जो गारंटी दी गई थी, दस गारंटियों में से एक गारंटी थी कि हर महिला को प्रदेश में पंद्रह पंद्रह सौ रुपया प्रति महीना देंगे। प्रदेश की पहली कैबिनेट होगी, उसमें निर्णय हो जाएगा और पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे। और एक फार्म जो है वो इलेक्शनों के समय में भरवाया गया, उसके बाद अब दूसरा फार्म आ गया है और उसके ऊपर शर्तें इतनी लिख दी गई हैं कि मुझे लगता नहीं कि उसमें पात्र महिलाएं जो हैं उनकी संख्या को कम से कम करने का प्रयास जो है वो sukhvindersinghsukhu जी की सरकार ने किया है। मतलब देने की नीयत नहीं है, सिर्फ बखान करना है। और इसी चीज़ को बार-बार तोड़ मरोड़ करके पेश कर रहे हैं। और शुरू आपने कहाँ से किया? लाहौल स्पीति से, जबकि आपने कहा था पूरे प्रदेश में देंगे। तो बड़ी चालाकी के साथ मंथना करके ये पता किया गया कि सबसे कम महिलाओं की संख्या कहाँ है, लाहौल स्पीति में है, तो वहाँ से शुरू करते हैं। तो इस तरह से प्रदेश में जो है वो, अ, महिलाओं को बरगलाने का प्रयास, लेकिन प्रयास ये होना चाहिए था कि जिस प्रकार से अभी भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र आया है, मोदी जी की गारंटी है कि प्रदेश में और देश भर में जो महिलाएं हैं उनके जो सेल्फ हेल्प ग्रुप बने हैं उनके माध्यम से उनको, चाहे वो, अ, पर्यटन का क्षेत्र हो, स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, शिक्षा का क्षेत्र हो और रिटेल का क्षेत्र हो, उसके अंदर जो है वो सेल्फ हेल्प ग्रुप को उनको बढ़ावा दिया जाएगा और उनको उसमें सम्मिलित करके उसमें आगे बढ़ने का जो है वो, अ, न्योता दिया जाएगा और उनकी भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। उसके साथ-साथ मोदी जी की गारंटी है कि जितने सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं वो कोई भी उत्पाद बना रहे हैं उनकी मार्केटिंग जो है वो सरकार करेगी, केंद्र उसको सुनिश्चित करेगा और देश भर में जितने सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं उनको न केवल उन उत्पादों को बनाने के लिए, अ, उनका जो है वो, अ, बेचने के लिए, मार्केटिंग के लिए सारी की सारी सहायता जो है वो सरकार जो है वो करने वाली है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, मोदी जी की सरकार।
उससे क्या होगा कि जितनी हमारी महिलाएं हैं, माताएं, बहनें हैं, उनको एक आय का स्रोत पैदा होगा। और पंद्रह सौ रुपया तो एक तरह से इस ऐसा देना है जैसे कि भीख दे रहे हैं। लेकिन जब आप उनको अपने पैरों पर खड़ा कर देंगे, कम से कम चार पाँच हज़ार महीने की आय कमा सकती हैं, वो पैसा अपने खून पसीने का होगा, अपना होगा, इज्जत का पैसा होगा। और किसी ने मांगा नहीं था प्रदेश में सुक्खू जी से कि हमें पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपये दे दो, कोई मांगने नहीं गया, ये तो खुद की घोषणा थी और ऐसी घोषणाएं करनी ही नहीं चाहिए थी वोट लेने के लिए। आज वर्तमान में जो सरकार कांग्रेस की है, अल्पमत में उप मुख्यमंत्री कह रहे हैं, आज मैंने बयान पढ़ा कि हम तो कानून ही बना देंगे। भाई आंकड़ा ही नहीं है आपके पास, आंकड़ा होगा तब कानून बनता है। तो इन चीज़ों से बरगलाने का एक प्रयास किया जा रहा है। सौर्य घर की योजना लेकर के आए हैं मोदी जी कि आपका बिजली का बिल ज़ीरो हो जाएगा। आपको याद होगा, मैं पिछले चुनाव में इस बात को बार बार कहता था कि सौर्य घर लेकर के आएंगे, आपके ऊपर जो है वो बिजली का खर्चा शून्य हो जाएगा। आज भारतीय जनता पार्टी के संकल्प पत्र में आया है, मोदी जी की गारंटी है, सौर्य घर योजना आएगी, बिजली का बिल ज़ीरो करेंगे।